पडोसी देशों में सताय गए अलपसंख्यकों को नागरिक्ता देना भारत का कर्टाव्या राम माधव नई दिली भाजपा महा सचेव राम माधव ने नागरिक्ता संशोधन विधेय कैब का बचाव करते हुए कहा कि पडोसी देशों में सताय गए अलपसंख्यकों को नागरिक्ता देना भारत का करतावे है क्यूंकि वे धर्म के आधार पर देश का बटवारा करने क फैसले के पीडित हैं उलेकनिया है कि लोकसभा में सोमवार को पेश किये जाने वाले नागरिक्ता संशोधन विधेय कैब में कहा गया है कि पाकिस्तान बांगलादेश और अफगानिस्तान से धार्मिक आधार पर सताय जाने के कारण आए गैर मुस्लिम शीरनार्थियों के साथ अवैद प्रवासिया की तरह व्यवहार नहीं किया जा सकता और उन्हें विधेय के तहट भारतिया नागरिक्ता दी जाएगी भाजपा महासचिव राम माध्व ने नागरिक्ता संशोधन विधेय का बचाव करते हुए कहा कि पडोसी देशों में सताय गया अलपसंख को नागरिक्ता देना भारत का करतावे है क्योंकि वे धर्म के आधार पर देश का बड़वारा करने के फैसले के लिए पीड़त हैं माधव ने कहा कि इसी तरह का कानून आवराज करधीनियम 1950 में पंडित नहरु की ततकालीन सरकार ने बनाया था कर दो कर दो